मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को अपने सरकारी आवास से मिशन शक्ति के चौथे संस्करण का शुभारंभ किया। उन्होंने महिला सशक्तिकरण रैली को रवाना किया, जो राजधानी के विभिन्न पड़ाव से होते हुए 190 चौराहे पर समाप्त हुई। रैली के ज़रिए केंद्र और राज्य सरकार की ओर से महिलाओं, बेटियों के कल्याण के लिए संचालित योजनाओं की जानकारी दी गई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने संबोधन में कहा कि प्रदेश में वर्ष 2020 में महिला संबंधी अपराधों को नियंत्रित करने के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया गया, जिसमें थीम थी सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन। तीन मुद्दों को लेकर शुरू हुआ कार्यक्रम आज मिशन शक्ति के नाम से जाना जाता है। इस कार्यक्रम ने प्रदेश में लोकप्रियता हासिल करने के साथ पूरे देश में महिला संबंधी अपराध को नियंत्रण करने और अपराधियों को सजा दिलाने वाले राज्यों में अग्रणी राज्य बन गया। मिशन शक्ति की सफलता का ही परिणाम है कि भारत सरकार ने भी महिला सुरक्षा के लिए चलाए जाने वाले अभियान का नाम मिशन शक्ति रखा है, जो यह दर्शाता है कि जब कोई भी इंटर्नशिप समाज में व्यापक जागरूकता का बड़ा माध्यम बनता है तो राष्ट्रव्यापी बनने में देर नहीं लगती है। मिशन शक्ति के इस चौथे चरण का भी यह उद्देश्य है।